आवाज और तस्वीर की दुनिया के दोस्तों, स्वागत है आपका आज इस पांचवें एपिसोड में। boat walker प्रेजेंट कहानी और किरदार। जी हाँ दोस्तों, आत्म बलिदान ये एक ऐसा शब्द है जो हमें पौराणिक कथाओं में तो जरूर सुनने को मिलता है, लेकिन आधुनिक इतिहास में कहीं सुनाई नहीं देता। आज की कहानी उस ऐसे विरले इंसान की है जिन्होंने अपनी माटी के लिए, अपने वतन के लिए, अपने राज्य के लिए अपनी स्वयं की इच्छा से अपने प्राणों को त्याग दिया। तो हम शुरू करते हैं। बात उस समय की है जब जोधपुर के महाराजा श्री राजा राममल के पुत्र श्री राव जोधा, जो मंडोर से अपना शासन चला रहे थे, वो अपने राज्य में एक किले का निर्माण करवाना चाहते थे। इसके लिए वो जमीन का निरीक्षण करने के लिए निकल पड़ते हैं और चलते चलते आज जिस जगह मेहरानगढ़ किला है वहां तक पहुंचते हैं और वो देखते हैं वहां पर एक अजब सा मंजर उनकी आंखों को दिखाई देता है। वहां पर एक बकरी को बाघ से लड़ते हुए देखते हैं और हैरान हो जाते हैं और वहीं पर वो दुर्ग बनाने का निर्णय लेते हैं। और अपने चंद विश्वास पात्र सिपाहियों और सेनापतियों को आदेश देते हैं कि आप इस जगह को खाली करवाइए। तो दोस्तों, वो वहाँ से उस बस्ती के लोगों को हटाना शुरू करते हैं, लेकिन वहाँ पर एक साधु होते हैं जिन्हें लोग चिड़िया वाले बाबा के नाम से जानते थे। वो वहाँ से हटने को मना कर देते, क्योंकि उनका रोज का नियम होता है, वो रोज उस पहाड़ी पर चिड़ियाओं को दाना डालते हैं और उस पहाड़ को भी चिड़िया वाले पहाड़ के नाम से जाना जाता था। और उस पहाड़ की तलहटी में एक तालाब था, वहीं पर वो विश्राम करते थे। तो वो वहाँ से हटने को मना कर देते हैं, लेकिन ज़बरदस्ती की जाती है उनके साथ सिपाहियों द्वारा। तब आखिरी समय में वो श्राप दे देते हैं और कहते हैं कि इस जगह पर दुर्ग बनाने से इस दुर्ग में कोई खुशहाल नहीं रहेगा, यहाँ पे कोई खुशहाली नहीं रहेगी, यहाँ पे पूरा सूखा रहेगा और अकाल पड़ता रहेगा। ये सुन के सिपाही हैरान हो जाते हैं, दौड़े हुए राव जोधा के पास जाते हैं और उनसे कहते हैं कि एक महाराज है वहाँ पे साधु, जिन्होंने हमें ये श्राप दे दिया है। सिपाही जब महाराज को ये बात बताते हैं तो महाराज वहाँ से दौड़े हुए जाते हैं और साधु के चरणों में गिर जाते हैं और माफ़ी मांग लेते हैं और कहते हैं, बाबा जी हमें माफ़ कर दीजिए, सिपाहियों से गलती हो गई।
तब चिड़िया वाले बाबा ये कहते हैं कि मेरा दिया हुआ श्राप तो वापस नहीं जा सकता, लेकिन इसका उपाय ज़रूर है। उपाय के रूप में वो बताते हैं कि कोई भी इंसान आपके राज्य का हो जो अपनी स्वयं की इच्छा से अपने प्राण त्याग दे, यानी आत्म बलिदान दे दे इस नींव के अंदर जिस पर आप दुर्ग की स्थापना करना चाहते हो, तो यहाँ पे खुशहाली रह सकती है, वरना यहाँ पे सूखा ही रहेगा। साधु की बात मानकर महाराज श्री राव जोधा अपने पूरे राज्य में मुनादी करवा देते हैं और कहते हैं कि जो भी शख्स अपनी इच्छा से अपने प्राण के त्याग इस राज्य के लिए, अपनी मिट्टी के लिए, अपने वतन के लिए, अपने देश के लिए इसमें देगा तो वो इतिहास में अमर कहलाया जाएगा और उसके बलिदान को सदियों तक याद रखा जाएगा। पूरे राज्य में इस तरह का मुनादी को सुनकर कोई तैयार नहीं होता है, लेकिन उस वक्त में पिता मोहन सिंह व माता केसर का बेटा राजा राम जो इसके लिए तैयार होता है कि मैं अपनी इच्छा से अपना बलिदान, अपने शरीर का त्याग इस दुर्ग की नींव में कर दूंगा, जिस पर आप अपना भव्य दुर्ग बना सकते हैं। ये इच्छा लेके वो जब वहाँ पे पहुँचता है, राज महाराज से अपनी विनती करता है कि मैं इसके लिए तैयार हूँ, अपने वतन की खुशहाली के लिए, अपने देश की खुशहाली के लिए, अपनी मिट्टी के कर्ज है जो मुझ पे, मैं इसको अदा करूँगा। तब राजा राम मेघवाल गोत्र कड़ेला जो इस काम के लिए खुद को तैयार करता है और महाराज के सामने जाके विनती करता है कि महाराज मैं तैयार हूँ, क्योंकि इंसान का जीवन एक न एक दिन तो समाप्त होना है। अगर मेरा जीवन इस मिट्टी के लिए काम आ जाए, मेरे राज्य के लिए काम आ जाए, तो मेरे लिए इससे खुशनसीबी क्या होगी। ये सुन के महाराज खुश होते हैं और 12 मई चौदह सौ उनसाठ को एक दिन तय किया जाता है। उस दिन राजा राम मेघवाल को जिंदा दुर्ग की नींव में दफना दिया जाता है, उसे गाड़ दिया जाता है और उस पर उसकी याद में पत्थर लगा के उस जगह को निश्चित किया जाता है कि यहाँ पर इस विरले इंसान ने अपने प्राणों की आहुति अपने देश के लिए दी थी। तो हम नमन करते हैं उस वीर को जिसने अपने आत्म बलिदान की एक अभूतपूर्व मिसाल पेश की सारी दुनिया के सामने। ये थी हमारे मारवाड़ जोधपुर की कहानी। दोस्तों, मेरी कहानी सुनाने का इतना ही मतलब था कि जो हमारा इतिहास है उससे हम सीखें। अगर हमारे इतिहास में कुछ गलतियां हुई है तो उसको हम सुधारें और आने वाले जीवन में इस तरह की गलतियां न हो। और अगर हमारे इतिहास में कुछ अच्छे काम हुए हैं तो उससे हम प्रेरणा लें ताकि आने वाली पीढ़ी को हम और भी बेहतर ढंग से बना सके। तो दोस्तों, इसी उम्मीद से आपसे इजाज़त लूँगा कि सांसों ने वफा की तो मिलेंगे एक और नए दिलचस्प वीडियो में। और अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपको पसंद नहीं आई हो तो चार कहानियां सुनने के बाद जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।